स्टीवमा सोलेशन चप्टर 44 क्वेशन नंबर 1 फैंड अनर्जी दा फ्रिक्वेंशी और मोमेंटम अन एक्सरे फोटन फोट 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 0.01 नेनोमेटर क्वेशन में हमें वेवलेंथ दे रखा है 0.10 फैंड में आपे नैनोमेट्र मेंटर में दे्खता है तो 0.10 नेनो को हम देखते 10 की पाओर मांस-9 ऐन है तो 0.10 एंटो 10 की पाओर मांस 9 मेंटर वेवललेंट है और वन फोट फोर्क फोर्नी पोचहे तो एनर्जी पोचहे दूस्तरा प्लाइं कोडिशन, C है, speed of light, और यह lambda wavelength, पहले ही पूट कर दो, 6.67 into 10 की power minus 34, ओके, और यह 3 into 10 की power 8, lambda आपने को ले रखा है, 0.10 into 10 की power minus 9 meter, यह answer किसमें आएगा, देखो यह सब SI quantity में हमने रखा है, तो answer जूल में आएगा, ठीक है, और हमें answer चाहिए, electron volt में, तो हम क्या करे करेंगे, इसको, इस चीज को पूरे को, 1 electron से divide कर देंगे, तो answer, electron volt में आएगा, तो 1 electron, 1.6 into 10 की power minus 19, यह होगा, 1 electron पर charge, 1.6 into 10 की power minus 19, तो यह अब answer आएगा, वो किसमें आएगा, electron volt में आएगा, तो इसको solve करेंगे, तो अपने पास answer आएगा, 12420 electron volt, याए इसको, ऐसा र 12.4 kilo electron volt, kilo, क्योंकि तो यह 3 है, तो 3 है, 0, तो 3 को में kilo लेकता हूँ, 12.4 kilo electron volt की आगे, अपने पास, energy आगिया, next अपने को पुछा है, frequency, frequency क्या होगा, frequency होगा, speed of light upon wavelength, तीक है, यह हो जाएगा, frequency, okay, speed of light, 3 into 10 की power, 8, okay, lambda कितना है, 0.10 into 10 की power minus 9, इसको solve करो, इसको solve करेंगे, देखो, 3 into 10 की power, 8, और यह 10 की power, 9, तो इसको solve करेंगे, यह जाएगा, 3 into 10 की power, 16 hertz, तो यह जाएगा, 3 into 10 की power, 16 hertz, यह अपना आजाएगा, आजाएगा, frequency, okay, last क्या पुछा है, momentum, okay, momentum का फिर्म ला होता है, mass interval study, लेकिन यह mass नहीं, photon की बात कर रहा है, तो momentum क energy upon speed, energy अपने पास already हम निकाल चुके, ठीके, बट जो हम energy निकालने है, 1, 2, 4, 2, 0, वो किस में है, electron volt में, और हमें यहाँ पर energy किस में चाहिए, joule में चाहिए, तो जैसे मैंने यहाँ पर electron volt को में डालने के लिए, मैंने 1.6 से डिवाइड किया, तो अब electron volt में से joule में बना 3 x 10 की पावर, 8, यह फिर आप क्या कर सकते हो, यहाँ से डिरेक्ट देखो, यह अपना energy है, energy divided by speed, तो answer कियागा, h by lambda, तो आप momentum directly h by lambda से भी निकाल सकते हो, यह फिर आपको पास already energy है, तो energy by speed करो, उससे भी आ जाएगा, ठीक है, तो इसको solve करेंगे, तो अपने पास momentum आ unit electron voltage, इसका hertz है, तो momentum का क्या है, momentum का होगा kilogram meter per second, kilogram meter per second, अगर आपको किसी भी question का video solution चाहिए, तो channel subscribe कीजिए, पिर जो भी question हो, comment box no question number और chapter number comment कीजिए